जय Hind friends, welcome to examroad. आपका हमारे examroad चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग लेक्चर 6 पढ़ेंगे, ठीक है, इकाई 4 के लेक्चर 6 पढ़ेंगे। देखिए दोस्तों, हम लोग क्या कर रहे हैं कि NCERT based previous year board exam में आया हुआ क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है। तो आज हम लोग क्या करेंगे, बारहवां क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। इसके पहले हम आपको 11 क्वेश्चन बता चुके हैं, ठीक है दोस्तों, प्रीवियस ईयर का। आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया जा रहा है, जो ना देखे हो वो क्या करें, जाके वहां से लिंक खोल के देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। जो आपका previous year question है वह आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, क्योंकि यही डाटा बदल के क्या करते हैं एग्जामिनर, आपको क्या करते हैं, पेपर में छाप देते हैं और वही आपके एग्जाम में आता है, और ये हर साल ऐसा होता है, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग क्या करिए, प्रीवियस ईयर पे फोकस करिए और अच्छे से उसको क्या करिए, पढ़िए, ठीक है। और आपका एग्जाम आई होप कि बहुत ही अच्छा जाएगा, ठीक है दोस्तों। आइए हम लोग क्या करते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 सॉल्व करते हैं, ठीक है दोस्तों। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, एक समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल 30 सेंटीमीटर है, ठीक है, कितना है, 30 सेंटीमीटर स्क्वायर है। यदि उसकी ऊंचाई आधार की लंबाई से कितना है, 7 सेंटीमीटर अधिक है, तो आधार की लंबाई ज्ञात कीजिए। दोस्तों इसमें क्या किया है, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल आपका क्या है, 30 सेंटीमीटर दिया हुआ है, और कह रहा है यदि उसकी ऊंचाई आधार की लंबाई से 7 सेंटीमीटर क्या हो, अधिक हो, ठीक है दोस्तों। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, लंबाई मान लेंगे, ठीक है, उसके बाद ऊंचाई मान लेंगे, उसके बाद जब लंबाई ऊंचाई हम लोग ज्ञात कर लेंगे तो उसके बाद क्या करेंगे कि लंबाई और ऊंचाई की सहायता से क्या करेंगे, हम त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लेंगे, ठीक है। और वो क्षेत्रफल जो निकालेंगे इस क्षेत्रफल के बराबर कर देंगे जो 30 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया हुआ है, तो आपका क्या होगा, आपका वहीं से लंबाई और चौड़ाई की वैल्यू पता हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। वहां से हम लोग क्या करेंगे, लंबाई चौड़ाई की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो वही क्या क्या है, यहाँ पे जो पूछा है कि आधार की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात कीजिए, तो क्या करेंगे हम लोग फाइंड कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। आइए हम लोग क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। माना समकोण त्रिभुज के आधार की लंबाई यक्स सेंटीमीटर है, ये हमने मान लिया, ठीक है। तब ऊंचाई क्या होगा, यक्स प्लस सेवन, क्योंकि इसमें कह रहा है ना ऊंचाई आधार की लंबाई से 7 सेंटीमीटर अधिक है, लंबाई से कितना अधिक है, 7 सेंटीमीटर। लंबाई यदि एक्स है तो ऊंचाई क्या होगा, एक्स प्लस सेवन, 7 सेंटीमीटर अधिक होगा, ठीक है दोस्तों। तो हम क्या किए, एक्स प्लस सेवन लिख के सेंटीमीटर में अपना लिख दिए, ठीक है। आइए देखिए अब हम लोग क्या करेंगे, क्षेत्रफल की चर्चा करेंगे। आप जानते हैं कि जैसे कि इसमें दिया हुआ है त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना, 30 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल 30 सेंटीमीटर स्क्वायर हमने लिख दिया जो कि दिया हुआ है, ठीक है दोस्तों। अब देखिए वन अपान टू इंटू आधार की लंबाई इंटू ऊंचाई, जैसा कि आपको पता है समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर फार्मूला होता है वन अपान टू इंटू आधार की लंबाई इंटू ऊंचाई इक्वल टू तीस सेंटीमीटर जो दिया हुआ है हम उसको लिख लिए, ठीक है, ऑलरेडी यह दिया हुआ है आधा आपका समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है। अब देखिए वन अपान टू को मैंने वन अपान टू ऐसे लिख दिया, ठीक है दोस्तों, वन अपान टू को वन अपान टू ऐसे ही लिख दिया, इंटू आधार की लंबाई हमने कितना माना था, यक्स माना था, तो हमने यक्स लिख दिया, ठीक है, इंटू आपका ऊंचाई कितना है, x plus seven, x plus seven लिख दिया, ठीक है, इक्वल टू थर्टी है, मैंने थर्टी लिख दिया, ठीक है दोस्तों। अब देखिए अब क्या करेंगे, यक्स को यक्स लिखा, यक्स प्लस सेवन मैंने एक्स प्लस सेवन लिख दिया, ठीक है, ब्रैकेट में ये जो वन अपॉइंट टू है इसमें टू जो नीचे का है हम क्या करेंगे, इसका तिर्यक मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, इधर आएगा तो किसमें, तीस में मल्टीप्लाई हो जाएगा टू का, ठीक है, तीस का टू में मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, इस एक्स का एक्स प्लस सेवन में मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, तो एक्स का एक्स में मल्टीप्लाई होगा तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, एक्स का सेवन में करेंगे तो सेवन एक्स हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो तीस का टू में करेंगे तो कितना होगा, साठ हो जाएगा, और साठ जो है इधर प्लस में रहेगा, जब हमको हम जब क्या करेंगे इसको लेफ्ट हैंड साइड में उठा के लाएंगे तो प्लस में है तो क्या होगा, माइनस में हो जाएगा, माइनस साठ इक्वल टू जीरो, ठीक है दोस्तों। आशा करते हैं आपको यहाँ तक बहुत अच्छे समझ में आया होगा। अब देखो दोस्तों, अब ये आपका क्या बना, एक द्विघात समीकरण बन गया। द्विघात समीकरण हल करने के लिए हम लोग क्या ट्रिक अपनाते हैं, क्या है, गुणांक एक है, इसका गुणांक एक है, प्लस अब जो यहाँ पे सेवन एक्स है इसको नहीं लेंगे, अब यहाँ पे क्या है सिक्सटी जो दिया हुआ है ये क्या, इसका और इसका क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, हम लोग क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करके कितना आया, सिक्सटी आ गया। अब देखिए अब हम सिक्सटी को ऐसे ऐसे दो ऐसे दो नंबर में तोड़ेंगे, यानी एक पेयर में ऐसे तोड़ेंगे कि क्या होगा, वह जोड़ने पर सेवन आए, ठीक है, जोड़ने पर या माइनस करने पर सेवन आए और मल्टीप्लाई करने पर सिक्सटी आए, ऐसा एक पेयर बनाएंगे, ठीक है, यानी जोड़ा बनाएंगे दो नंबर का। अब देखिए हम लोग सिक्सटी का क्या करेंगे, तोड़ेंगे तो किसमें टूटेगा, two into two into three into five में, ठीक है। अब देखिए अब इसमें क्या करेंगे, two into two four into three twelve हो गया, ट्वेल्व माइनस फाइव करेंगे तो ट्वेल्व माइनस फाइव करेंगे तो कितना आएगा, सेवन आ जाएगा, ठीक है, इसके बराबर आ जाएगा। और ट्वेल्व इंटू फाइव कर देंगे तो कितना आएगा, सिक्सटी के बराबर आएगा, जैसा कि हमको फाइंड करना था, ठीक है दोस्तों। तो वह पेयर आपका मिल गया ट्वेल्व और फाइव का, ठीक है। अब देखिए अब हम लोग क्या करेंगे, सेवन की जगह पे ट्वेल्व माइनस फाइव लिखेंगे, ठीक है दोस्तों, ट्वेल्व माइनस फाइव। अब देखिए एक्स स्क्वायर प्लस सेवन को ट्वेल्व माइनस फाइव लिखा इंटू जो एक्स बगल लगा हुआ है एक्स लिखा minus sixty equal to zero, ठीक है दोस्तों। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप, अब इस इन दोनों में कॉमन क्या है, इन दोनों में एक्स कॉमन है तो हम एक्स कॉमन ले लिए। अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, यहाँ से एक्स बाहर आएगा एक, तो एक बचेगा, तो यहाँ एक एक्स लिख दिया, प्लस का चिन्ह है प्लस लिखा, इंटू यहाँ ट्वेल्व एक्स है, एक्स बाहर चला आएगा तो कितना बचेगा ट्वेल्व, ट्वेल्व लिख दिया, ठीक है दोस्तों। अब अब देखिए नेक्स्ट, अब फाइव, अब इन दोनों में फाइव कॉमन होगा और माइनस क्या है, माइनस भी तो कॉमन होगा दोस्तों, ठीक है, माइनस भी तो कॉमन होगा, तो मैं माइनस कॉमन ले लिया, फाइव माइनस फाइव कॉमन ले लिया। अब इसमें क्या बचेगा, अब देखिए, अब इसमें x बचा, x लिख दिया। अब यहाँ माइनस है, जब कॉमन हो गया तो कितना बचा, प्लस बचेगा, ठीक है, ट्वेल्व हो गया इक्वल टू जीरो, ठीक है दोस्तों। अब देखिए, अब इनमें दोनों में क्या कॉमन है, आप लोग देख पा रहे हैं, x प्लस ट्वेल्व इसमें भी है, x प्लस ट्वेल्व इसमें भी है। अब इन दोनों में क्या करेंगे हम लोग, x प्लस ट्वेल्व कॉमन ले लेंगे, तो x प्लस ट्वेल्व हमने कॉमन ले लिया, ठीक है। अब बचेगा क्या, जब इसमें से x ट्वेल्व बाहर आ जाएगा तो बचेगा केवल x, तो x लिख दिया, ठीक है। अब इन दोनों में कॉमन क्या है, वही x प्लस ट्वेल्व, तो x ट्वेल्व क्या करेंगे हम लोग, बाहर ला लिए, ठीक है। अब जब x ट्वेल्व बाहर आ गया तो कितना बचा, माइनस का फाइव बचा, माइनस का फाइव लिख दिए, इक्वल टू जीरो। अब देखिए दोस्तों, अब कहानी यहाँ पे एक नई मिल गई हमको। अब हमको एक बार क्या करना पड़ेगा, x plus twelve equal to zero करना पड़ेगा, एक बार x minus five equal to zero करना पड़ेगा, ठीक है। तो वहां से हमको दो x की वैल्यू मतलब फाइंड होगी, ठीक है। अब वहां से हम लोग पहले x की वैल्यू फाइंड करते हैं, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, x plus twelve equal to zero, मैंने पहले को जीरो के बराबर कर दिया। अब x बराबर कितना आया, माइनस का ट्वेल्व, क्योंकि इधर प्लस है, जब इधर आएगा तो क्या होगा, राइट हैंड साइड में तो माइनस ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए x minus five equal to zero मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पे x जब इधर राइट हैंड साइड में आएगा तो क्या होगा, राइट हैंड साइड में आएगा तो क्या होगा, माइनस है तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। x बराबर फाइव आ गया, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, ठीक है दोस्तों। अतः अब देखो दोस्तों, आपको पता है कि त्रिभुज का हमने क्या है, लंबाई माना x, x लंबाई माना था। अब देखिए दोस्तों, आपको पता है कि क्या है, लंबाई जो है ऋणात्मक नहीं हो सकती, ठीक है। x बराबर माइनस ट्वेल्व आधार की लंबाई ऋणात्मक है, आप लोग देख पा रहे हो, क्योंकि x की वैल्यू मैंने लंबाई माना था, x लंबाई को क्या माना था, x माना था, तो x की वैल्यू माइनस आया है, तो आपको पता है कि लंबाई कभी ऋणात्मक नहीं हो सकती, जो क्या है, मान नहीं हो सकती है, ठीक है। जब ऋणात्मक है तो मान नहीं हो सकती है। अतः x बराबर फाइव जो है, x बराबर फाइव क्या है आपका, आधार की लंबाई होगी, ठीक है, आधार की लंबाई है। अतः त्रिभुज की आधार की लंबाई कितना होगा, फाइव सेंटीमीटर होगा, ठीक है दोस्तों। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको क्या है, पहला क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है दोस्तों। आप लोग इसी तरह अच्छे से वॉच करते रहिए, समझते रहिए, ठीक है दोस्तों। कहीं भी कोई दिक्कत आ रही है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, आपको पुनः बहुत अच्छे से समझाया जाएगा। कहीं भी आपको कहीं कोई भी डाउट नहीं रहने, रहने देंगे, ठीक है। आप लोग लगातार बस examroad चैनल पे बने रहिए, वॉच करिए और एकदम अच्छे से सीखिए, ठीक है। मैथ क्या होता है examroad बताएगा, ठीक है। आइए दोस्तों हम लोग क्या करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये देखो दोस्तों कितना बेहतरीन क्वेश्चन है। यह क्वेश्चन क्या है, आपको कहीं भी जल्दी देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। कोई इसको नहीं समझाता बताता पढ़ाता है, ठीक है दोस्तों, ठीक है। ये क्वेश्चन अपने आप में क्या है, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। यह बोर्ड एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, 2020 में NCERT बेस्ड क्वेश्चन 2020 के बोर्ड एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है दोस्तों।
आइए हम लोग क्या करते हैं, इसको बहुत ही अच्छे तरीके से सॉल्व करते हैं, ठीक है। इसमें आपको कहीं भी कोई भी डाउट नहीं रहेगा, इसकी गारंटी है examroad की, ठीक है। आप लोग बस लगातार अच्छे से वॉच करते रहिए, देखते रहिए, ठीक है दोस्तों। आइए हम लोग क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। इसमें क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्नलिखित समीकरणों को हल कीजिए। क्या करिए, हल करिए। समीकरण तो दिया हुआ है दोस्त, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। अब देखिए हम इसको क्या करेंगे, अब इसमें एक चीज और दिया हुआ है, x not equal to minus four और सेवन। देखो दोस्त, इसमें x बराबर माइनस फोर या सेवन आप नहीं ले सकते हो, क्योंकि यहाँ पे नॉट इक्वल टू दे रखा है, ठीक है। आइए हम लोग क्या करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। अब देखिए दिया है, जो दिया हुआ आपका इक्वेशन है उसको हम क्या कर रहे हैं, लिख ले रहे हैं, ठीक है। मैंने लिख लिया, कॉपी कर लिया, ठीक है, क्वेश्चन का ही कॉपी कर लिया। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, पहला स्टेप सॉल्व करेंगे। अब देखिए दोस्तों, अब इन दोनों का एलसीएम निकालेंगे, ठीक है। अब अलग अलग ब्रैकेट है, अलग अलग क्या है इसमें नंबर है, चर तो सेम है पर नंबर क्या है अलग अलग है, तो हम लोग क्या करेंगे, इसी को लिख लेंगे, ठीक है। यही आपका क्या होगा, एलसीएम हो जाएगा, ठीक है। अब देखो, अब हम क्या करेंगे, जब इसका इन दोनों में जब डिवाइड करेंगे तो क्या ये वाला तो कट जाएगा इससे, है ना, क्योंकि ये अपान में आएगा तो ये वाला कट जाएगा, बचेगा क्या x minus seven, x minus seven का वन में मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक्स माइनस सेवन आ जाएगा, ठीक है दोस्त। बीच में माइनस का चिन्ह है, माइनस लगा दिया। अब देखो, देखिए जब एक्स माइनस सेवन में एक्स माइनस सेवन का डिवाइड करेंगे तो क्या बचेगा, x plus four, x plus four का जब वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, एक्स प्लस फोर, ठीक है दोस्तों। क्योंकि जब किसी भी नंबर का वन में मल्टीप्लाई करते हैं तो उसी नंबर के बराबर क्या है आपका आंसर आता है, ठीक है। अब देखिए, अब देखो दोस्तों, अब हम लोग क्या करेंगे कि इन दोनों का, ठीक है दोस्तों, इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई, इन दोनों का क्या करेंगे, ब्रैकेट तोड़ के सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। माइनस में है, माइनस है तो क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, नहीं घटाएंगे, ठीक है दोस्तों। अब देखिए, अब x माइनस सेवन को x माइनस सेवन लिखा, माइनस माइनस, अब ये ब्रैकेट तोड़ेंगे तो ये x क्या है, माइनस हो जाएगा, ये माइनस इस प्लस को क्या करेगा, माइनस करेगा, क्योंकि मल्टीप्लाई होगा, माइनस हो जाएगा फोर, ठीक है, अपान का। अब देखो दोस्तों, x का x में मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, पहले x का x में करेंगे, फिर x का सेवन में करेंगे, ठीक है, ठीक है। अब x का x में करेंगे तो कितना होगा, x स्क्वायर हो जाएगा, x का माइनस सेवन में करेंगे तो माइनस सेवन एक्स हो जाएगा, ठीक है दोस्त। अब देखिए प्लस फोर का एक, एक बार x में करेंगे, फिर फोर का एक बार माइनस सेवन में करेंगे, ठीक है। अब फोर का जब x में करेंगे तो प्लस है तो क्या होगा, फोर एक्स हो जाएगा प्लस में, फिर प्लस और माइनस का मल्टीप्लाई माइनस हो जाएगा, फोर का सेवन में करेंगे तो ट्वेंटी एट हो जाएगा, इक्वल टू इलेवन अपान थर्टी दिया हुआ है, हम लिख लिए रहे, ठीक है, इसको कॉपी कर लिए, ठीक है दोस्तों। आइए देखिए, अब अब देखिए ये माइनस एक्स है, ये प्लस एक्स है, ये क्या होगा, कट जाएगा, बचेगा क्या, माइनस सेवन माइनस फोर, ठीक है, ये जुड़ेगा कितना होगा, माइनस का इलेवन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब देखिए अपान का एक्स स्क्वायर है, ठीक है, एक्स स्क्वायर लिख दिया। अब माइनस सेवन एक्स में प्लस फोर एक्स ऐड करेंगे तो कितना आएगा, माइनस का थ्री एक्स बचेगा, ठीक है, माइनस ट्वेंटी एट था, ट्वेंटी एट लिख दिया, इक्वल टू इलेवन अपान थर्टी आ गया, ठीक है दोस्तों। अब देखो अब क्या है, आपका जो ऊपर की वैल्यू है, ठीक है, जो अंश की वैल्यू है वो दोनों सेम है तो हम काट दिए, ये माइनस चिन्ह है, अब यहाँ पे एक बचा है, यहाँ पर भी एक बचा हुआ है, जब कट जाता है वैल्यू तो वहाँ एक बचता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा आप लोग, आप लोग जानते हैं ऐसा, ठीक है। अब यहाँ पे एक बचा हुआ है, यहाँ पर भी एक बचा हुआ है, तो ये माइनस वन होगा, minus one upon x square minus three x minus twenty, ठीक है, अपान का है लिख दिया, ठीक है, इक्वल टू वहाँ ये वन बचा है, वन अपान थर्टी है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप, अब हम लोग क्या करेंगे, तिर्यक मल्टीप्लाई करेंगे, इसका इधर कर देंगे और इसका इधर कर देंगे, ठीक है। अब देखो दोस्तों, अब जब तीस का माइनस वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन इंटू थर्टी लिख दिए, ठीक है। उसके बाद इक्वल टू वन का जब हम x square minus three x minus twenty eight में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, वन में लब करेंगे तो वही वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, इसके स्वास्थ्य पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप, अब जब तीस का माइनस वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, माइनस का तीस ही आएगा, मैंने इसको इधर लिख दिया, राइट हैंड साइड में लिख दिया, ठीक है, इस वैल्यू को लेफ्ट हैंड साइड में उठा लाए हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा आप लोग, क्योंकि इक्वल है, चाहे इधर लिखो चाहे इधर लिखो, दोनों वैल्यू बराबर ही होते हैं, ठीक है। ये वैल्यू इधर कर दिया, ये वैल्यू इधर कर दिया, तो बराबर में है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, आप लिख सकते हैं। अब देखिए x square minus three x minus twenty eight, ठीक है, अब ये माइनस तीस है, ये इधर आएगा, आएगा लेफ्ट हैंड साइड में, तो क्या होगा, प्लस तीस हो जाएगा, इक्वल टू जीरो, ठीक है दोस्तों। आशा करते हैं यहाँ तक आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, x square minus three x, अब यहाँ पे माइनस ट्वेंटी एट है, यहाँ प्लस तीस है, ये जुड़ेगा क्या होगा, अब माइनस ट्वेंटी एट क्या होगा, तीस में से निकल जाएगा क्योंकि प्लस में है, तो यहाँ दो बचेगा, ठीक है, प्लस का दो बचेगा, इक्वल टू जीरो, ठीक है दोस्तों। अब देखो दोस्तों, यहाँ पे हमको एक समीकरण मिल गया, ठीक है। अब इसको सॉल्व करने के लिए पहले क्या करेंगे हम लोग, दो ले लेंगे यहाँ से, यहाँ एक्स का गुणांक कितना है, एक है, जब कोई वैल्यू नहीं होती तो एक मानते हैं, ठीक है, एक है, एक का जब दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो टू आ गया। अब हमको दो की सहायता से ऐसा पेयर बनाना है, ऐसा पेयर बनाना है जो मल्टीप्लाई करने पे उन दोनों पेयर का आपस में मल्टीप्लाई करने पे दो आए और जोड़ने में कितना आए, माइनस का तीन या तीन आ जाए, ठीक है, ठीक है दोस्तों। अब देखिए, अब दो का एक के साथ हम क्या किए, पेयर बना लिए, ठीक है। अब देखो वन और टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो टू आ जाएगा, ठीक है, one into one into two का करेंगे क्या होगा, टू ही आ जाएगा, और वन और टू ऐड करेंगे तो कितना होगा, थ्री हो जाएगा, तो हमारा काम बन गया, वन और टू ले लिए, ठीक है। एक्स स्क्वायर माइनस, अब देखो थ्री को क्या लिखे, वन प्लस टू लिख दिए into x plus two equal to zero, ठीक है दोस्तों। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट स्टेप में क्या है, अब हम एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर लिख दिए माइनस। अब देखो, अब यहाँ पे इधर से एक्स का मल्टीप्लाई होगा, इधर से माइनस का मल्टीप्लाई होगा। जब एक्स का वन में करेंगे तो एक्स हो जाएगा, वन एक्स हो जाएगा, तो वन एक्स को एक्स लिखेंगे, ठीक है, माइनस माइनस एक्स हो गया, ठीक है। अब ये माइनस इस प्लस को क्या करेगा, माइनस कर देगा, इधर से एक्स का मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा, टू एक्स हो जाएगा, प्लस टू है टू उतार दिया, इक्वल टू जीरो, ठीक है दोस्तों। आशा करते हैं आपको यहाँ तक बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप, अब देखिए इन दोनों में कॉमन क्या है, हम इन दोनों में क्या है, एक्स है, तो एक्स हम कॉमन ले लिए। अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, अब एक्स स्क्वायर में से एक एक्स बाहर हो जाएगा तो कितना बचेगा, एक एक्स बचेगा, एक्स लिख दिया मैंने, ठीक है, माइनस, अब ये है एक एक्स बाहर आ जाएगा तो कितना बचेगा, जब वैल्यू पूरी बाहर आ जाती है तो कितना बचता है, वन बचता है, ठीक है दोस्तों, वन लिख दिया, ठीक है, बीच में माइनस का चिन्ह था, माइनस लिख दिया। अब देखो इन दोनों में कॉमन क्या है, इन दोनों में आपका दो कॉमन है, तो हम क्या किए, माइनस टू कॉमन ले लिए, ठीक है दोस्तों। ध्यान दीजिएगा, जब भी यहाँ माइनस हो या प्लस हो, जो भी यहाँ चिन्ह होता है, ठीक है, उसको लेकर ही हम लोग कॉमन करते हैं, ठीक है, उसको लेकर ही हम लोग कॉमन करते हैं। ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि हमको बीच में क्या करना पड़ता है, अगला स्टेप में भी कॉमन लेना पड़ता है ना, तो बीच में कोई चिन्ह होना जरूरी होता है, ठीक है दोस्तों, इसलिए हम लोग क्या करते हैं, कॉमन लेते हैं, ठीक है। अब देखो टू एक्स, टू एक्स में क्या करेंगे, टू जब बाहर आ जाएगा तो कितना बचेगा, एक्स बचेगा, ठीक है, माइनस था, माइनस माइनस को क्या करेगा, प्लस कर देगा, और यहाँ देखिए माइनस प्लस है, ये माइनस प्लस को क्या करेगा, माइनस कर देगा, और टू बाहर आ जाएगा, क्या बचेगा, वन बचेगा, इक्वल टू जीरो, ठीक है दोस्तों। अब देखो इन दोनों में, ठीक है, क्या कॉमन है, x minus one, x minus one, ठीक है, तो एक्स माइनस वन तो कॉमन ले लिया। अब यहाँ पे एक्स बचा, ठीक है, ये कॉमन बाहर चला आया, यहाँ पे एक्स बचा लिख दिया। अब यहाँ पे क्या बचेगा, एक्स माइनस वन बाहर आ जाएगा तो माइनस टू बचेगा, मैंने माइनस टू लिख दिया, इक्वल टू जीरो, ठीक है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों नेक्स्ट स्टेप, अब हम लोग क्या करेंगे, एक बार x minus one equal to zero करेंगे, एक बार x minus two equal to zero करेंगे, ठीक है। अब यहाँ से हमको एक्स की वैल्यू फाइंड हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। अब देखिए एक्स माइनस वन मैंने एक्स माइनस वन लिखा, इक्वल टू जीरो कर दिया, एक्स बराबर ये माइनस वन है, राइट हैंड साइड में आएगा तो प्लस वन हो जाएगा, ठीक है, आपका पहले आंसर वैल्यू आ गई एक्स बराबर, ठीक है। अब दूसरा क्या है, x minus two equal to zero मैंने लिख लिया, ठीक है, और एक्स बराबर कितना आएगा, टू आ गया, ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों एक्स की कितनी वैल्यू आई, दो वैल्यू आई, कितनी आई, दो वैल्यू, ठीक है। जैसा कि हमको बताना था, आप लोग देख पा रहे हैं, आप लोग देख पा रहे हैं, जैसा कि आपसे क्वेश्चन पूछा था निम्नलिखित समीकरण को हल कीजिए। हल करने का मतलब था कि x की वैल्यू बताइए, क्योंकि यहाँ पे चर केवल एक ही है, कौन है, x है, ठीक है। अब क्या है, वही x की वैल्यू हमको बताना था सॉल्व करके, ठीक है दोस्तों। तो हमको दो x की वैल्यू पता चली, ठीक है, कौन कौन से, पहला आपको पता चला x बराबर वन और दूसरा x बराबर टू, अतः x बराबर वन और टू क्या है, आपका आंसर आ गया, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि आप यह क्वेश्चन सॉल्व किए, यह 2020 के बोर्ड एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है दोस्तों। आपने इसको बहुत अच्छी तरह से सॉल्व किया और समझा, ठीक है दोस्तों। ऐसे ही क्या करिए, क्वेश्चन को लगातार सॉल्व करते रहिए। इसी टाइप का एक नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है दोस्तों, एक नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि क्वेश्चन नंबर आपका 14 है, ठीक है, 14 है। सेम सेम दोस्तों समझ लो कि इसी का क्या है, कॉपी है, बस उसमें डाटा बदला हुआ है दोस्तों। क्या है, डाटा बदला हुआ है, कुछ डाटा नया ऐड किया गया है, ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों अब इसको क्या करिए, 14 में क्या कह रहा है, इसमें कह रहा है समीकरण को हल कीजिए, ठीक है। आपका समीकरण one upon x plus one plus two upon x plus two equal to four upon x plus four दिया हुआ है। कह रहा है x not equal to minus one minus two या माइनस फोर, ठीक है, आपका तीनों दिया हुआ है। यह 2019 के बोर्ड एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, NCERT बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है दोस्तों। देखो दोस्तों इसका जो आंसर आ रहा है, इसको क्या करिए, इसका जो आंसर आ रहा है two plus minus two under root three है, ठीक है। इस क्वेश्चन को आप लोग क्या करिए, एक बार खुद से क्या करिए, ट्राई करिए, सॉल्व करिए। यदि आपको कहीं भी कोई दिक्कत हो रही है, नहीं सॉल्व हो रहा है, तो हम पुनः आपको बताएंगे, अच्छे से कमेंट करिएगा, आप लोग बताएंगे, हम आपको समझाएंगे अच्छे से। और कोशिश करिएगा, क्या है ये आपको होमवर्क में दिया जा रहा है, अच्छे से करिए, इसको सॉल्व करेंगे तभी आप लोगों को क्या है अच्छी तरह से पता चलेगा कि हमको अपने आप को स्वयं को यानी हमको आने लगा कि नहीं, आप लोग क्या करेंगे, जज कर पाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आप लोग इसको सॉल्व करिएगा। यदि आपको यह वीडियो आज का पसंद आया हो तो इसको क्या करिए, लाइक करिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।